एक समय में हमारी दुनिया में डाइनसौर का राज था। बहुत ही शांत स्वभाव के थे। वहीं कुछ डाइनसौर बहुत ही हिंसक और खतरनाक थे। ये उस समय के सबसे सफल जीव थे। लेकिन फिर अचानक ऐसा क्या हुआ। आखिर वह कौन सी घटना थी जिसने इनका नामो निशान ही मिटा दिया। इसे जानने के लिए हमें कर करोड़ों साल पीछे जाना होगा। और डाइनसौर्स के उस अंतिम दिन को करीब से देखना होगा। तु आएए चलते हैं आज से 65 मिलियन साल यानि की 6 करोड़ 50 लाक साल पीछे। आज से करीब साढ़े 6 करोड़ साल पहले धर्ती पर मौसम सामान्य था। चारो और सूरज की रोशनी बिखरी हुई थी। लंबे-लंबे पेडों से टकराती समुद्र की ठंडी हवाएं और चारो तरफ डाइनसौर्स के चिलाने चिंगारने की आवाजें। जब ये सारी डाइनसौर्स प्रजाती बड़े ही आराम से धर्ती पर अपना जीवन बिता रही थी। तब 10 करोड़ साल पहले ही इनकी किस्मत लिखी जा चुकी थी। 10 करोड़ साल पहले एक छोटा एस्टरोइट का टुकड़ा जो सुदुर अंतरिक्ष से आ रहा था। वह प्रत्वी से लगभग 20 करोड़ मील दूर मंगल और ब्रहस्मती के पीच बने क्षुद्रग्रह बेल्ट में घूम रहे एक बड़े एस्टरोइट से जा टकराता है। इस टकराव से उस बड़े एस्टरोइट की दिशा बदल जाती है। और वह अक्षुद्रग्रह बेल्ट से निकल कर सीधे प्रत्वी की और 22,000 मेल प्रतिघंटे की रफतार से बढ़ने लगता है। जब यह एस्टरोइट प्रत्वी से 3,84,000 किलोमीटर की दूरी पर था, तब धरती से शायक डाइनसौर का अंत ना होता। यदि है एस्टरोइट प्रत्वी के उपग्रह चांद से टकराता, लेकिन नियती को कुछ और ही मनजूर था। इसलिए ये बड़ा एस्टरोइट चांद के बहुत नस्दीक से गुजर गया। चालिस किलोमीटर के व्यास वाला दो ट्रिलियन मेट्रिक टन का ये एस्टरोइट प्रत्येक सेकंड के साथ साथ धरती के करीब बढ़ता जा रहा था। ये एस्टरोइट जब प्रत्वी के वातावरण के संपर्क में आया तो इसकी रफतार एक आएक सत्तर हजार किलोमीटर प्रतिघंटा हो गई। प्रत्वी के वायू मंडल में घुसते ही घर्शन की वजह से ये एक भयानक आग के गोले में बदल गया। ये इतनी रफतार से धर्टी की और बढ़ रहा था कि सिर्फ चार मिनिट में इसने अटलांटिक ओशियन को पार कर लिया। इसकी चमक इतनी अधिक थी कि धर्टी पर टकराने से पहले ही हजारों जीव आग के इस दहकते गोले को देखकर पूरी तरह अंधे हो चुके थे। ये जीव उस उलका को देख नहीं पा रहे थे लेकिन वह उसकी भयानक गर्मी को महसूस कर रहे थे। कुछ ही एक शंड में ये एस्टरोइड मेकसिको की खाड़ी के पास जमीन से टकराता है और लगभग 35,000 डिग्री सेल्सियस की उर्जा वाला एक भयंकर विस्वोट होता है। इस टकराव का विस्वोट लगभग 10 हाइडरोजन बम के विस्वोट के बराबर था। ये विस्वोट इतना शक्तिशाली था कि इसके टकराते ही धर्ती की लाखो टन धातू अंतरिक्ष में चली गई। टकराव वाली जगह पर 180 किलोमीटर चौड़ा और 20 किलोमीटर गहरा गड़ा बन गया। विस्वोट के कारण इस गड़े का सारा मेटल और पत्थर आसमान में धूल के बड़े बादल में बदल गए। 16 मिरिट 40 सेकंड बाद जमीनी टकराव की वजह से धर्ती के अंदर 4 और 11 दशमलव एक तीवरता की भूकमपीय तरंगे उठने लगी। इस वजह से समुद्र में विशाल काय लहरों का निर्मान हुआ और एक के बाद एक सुनामी की लहरे चारों तरफ बढ़ने लगी। भूकमपीय तरंगों ने सभी सक्रिये ज्वाला मुखियों को तहका दिया जिसकी कारण जगा जगा डाइनसौर का विनाश शुरू हो गया। धर्ती के महाविनाश की प्रक्रिया आरंब हो चुकी थी। इस भायानक विसफोर्ट में रेडियेशन की मात्रा इतनी बढ़ गई कि इसके 800 किलोमीटर के दाइरे में आने वाले सभी जीव जल कर पूरी तरह राख के धेर में बदल गए थे। इस महाविनाश में उडने वाले डाइनसौर इन जमीनी खत्रों से तो बच निकले। लेकिन ये तो महाप्रलय की बस शुरुवात मात्र थी। विसफोर्ट की वजह से जो लाखो टन मेटल, पत्थर और धूल अंतरिक्ष में गया था। वह ग्रेविटेशनल पुल के ठी 40 मिनिट बाद आग के गोले के रूप में पूरी धर्ती पर बरसने लगे। साथ ही धूल का एक बहुत बड़ा तूफान 6,000 किलोमीटर प्रतिगंटे की रफ्तार से प्रत्वी के दूसरी तरफ मौत लेकर आ रहा था। ये धूल के बादल कई किलोमीटर मोटे थे जिस पर पेड़ पौधों की लगभग सारी आबादी जलकर खाक हो गई थी। विसफोर्ट के 90 मिनिट बाद धर्ती का तापमान 200 डिग्री सेलसियस तक बढ़ गया। इसकी वजह से जो डाइनसौर विसफोर्ट के इलाके से कों सो मील दूर थे वे भी इस गर्मी से बच नहीं पाए। इस महाप्रलय से धर्ती की कुल 90 प्रतिशत प्रजाती पूरी तरह खत्म हो गई थी। और जो 10 प्रतिशत जीव धर्ती पर बच गए थे उनमें से भी सिर्फ वही जीव जिन्दा रह सके जिनका वजन 30 किलोग्राम से कम था। इसका कारण ये था कि इस महाप्रलय म लाखों की संख्या में जीव मारी जा चुके थे और पेड़ पौधों की सारी आबादी भी जलकर राक हो चुकी थी। जिसके चलते यहां जो बड़े और विशालकाय जीव जीवित बच गए थे उन्हें भरपूर मात्रा में खाना पीना ना मिल सका। लेकिन ये महाप्रल किसी अन्य जीव के लिए फाइदे मन साबित होने वाला था। डाइनोसौर्स का अंत एक नई प्रजाती के लिए सुनहरा आफसर लेकर आया। ये प्रजाती थी मैमिल्स की। मैमिल्स यानि स्तंधारी जीव। इन्होंने खुद को इस महाविनाश से बचा लिया था। अत सतह पर फिर से नए पेड़ पौधे उगने लगे थे और धर्ती पर जो 5 प्रतिशत जीव बच गए थे उनमें एडाप्टिव रेडियेशन की प्रक्रिया से बहुत सारी नई प्रजातियां जन मिलेने लगी। इयोसीन इपोक में साढ़े 5 करोड साल पहले बंदर जैसी प पॉर्मेन मैगनम कहते हैं वह सकल के पिछले हिस्से के बेस से सेंटर की तरफ शिफ्ट होने लगा यानि की अब जो प्रजाती आई वह सीधे खड़े होकर चलने में सक्षम थी। आज से 4.7 करोड साल पहले धर्ती के वातावरण में लगातार बदलाव होने शुरू हुए धर्ती के टेक्टॉनिक प्लेट्स में हलचल हुई जो धर्ती के दो बड़े महादवीपों को एक दूसरे के पास ले गई। ये वही भूभाग है जहां आज हम भारतिये रहते हैं ये है इंडिया जो एशिया महादवीप की और तेजी से बढ़ रहा था। इन दोनों जैसी परवत मालाएं खड़ी होने लगी यह वही परवत माला है जिसे आज हम जानते हैं दुनिया की सबसे उची चोटी माउंट एवरिस्ट के नाम से ये परवत मालाएं इतनी उची थी कि इससे मौसम का पैटर्न बदलने लगा जिससे पृत्वी ठंडी होने लगी इस श्रंखला से गिरने वाला बर्फ आगे चलकर कई नदियों का निर्मान करने लगा यह वही नदियां हैं जिससे आज हमारी आधी से ज्यादा आबादी को पीने का पानी मुहयया होता है ओलिगोसीन इपोक में 3 करोड साल पहले ग्लोबल कूलिंग हुई घास के मैदान बढ़ने लगे और जंगल घटने लगे तब ऐसे जानवर विक्सित हुए जो खुले मैदान में रहने के लिए उप्यूक्त थे और इन ही में दूसरे जानवर को खाने वाले जानवर भी वि चुका था और धर्ती के सारे महादवी लगभग पूरी तरह से जाने पहचाने थे लेकिन परिस्थितियां फिर बदलने लगी 40 लाख साल पहले धर्ती की टेक्टोनिक प्लेट में एक बार फिर से हलचल हुई और अफरिका के पूर्वी इलाकों में एक नई परवच श्रंखला का निर्माण हुआ ये परवच श्रंखला थी East African Rift Valley इस परवच श्रंखला के उभर जाने से यहां के हरे भरे जंगलों में आने वाली मौसमी हवा का मानसून पूरी तरह रुख गया और इस वजह से यहां के जंगलों में बारिश आनी बंध हो गई यहीं इसी जंगल में रहते थे The Great Apes ये हैं हमारी काफी दूर के रिष्टेदार हमारी ये पूरवच कहलाते हैं पेरोला पिथिकस या पेरोला हमारी परिवार की शुर्वात इसी Great Apes से हुई पेरोला पेडों पर रहते थे और फल खाते थे वजनी होने के कारण ये एक डा के उलट सीधे चलने की ख्षंता जमीन पर नहीं बलकि टहनियों पर विकसित हुई बाइपेडालिजम यानि दो पेरों पर चलना इंसानों की नहीं बलकि Apes की खोज थी आगे चलकर ये Great Apes जलवायू और जगह के अनुसार बदल गए कुछ चिंपैंजी और गोरिला में व पड़ा जंगल सूख जाने से इन Apes के लिए खाने की समस्या उत्पन्न हो गई और इसलिए अब ये पेडों से उतर कर खाने की तलाश में जमीन पर अपने कदम रखने लगे ये हैं Aedipithecus Remedus ये हैं हमारे पूरवज जिन्होंने जमीन पर मानव इतिहास का पहला कदम रख और आज इनहीं के कारण हमने चान पर अपना पहला कदम रखा इनका दिमाग एक संत्रे जितना बड़ा था और इनकी लंबाई 4 फीट तक थी ये हमारे वंच के सबसे पहले सीधे चलने वाले जीव थे कई हजार सालों के विकास क्रम के बाद ये दो पैरों पर चलने लगे समय के साथ साथ विकास की प्रक्रिया चलती रही और हमारे पूर्वज धीरे धीरे फिक्सित होने लगे 23 लाख साल पहले हमारे पूर्वजों का दिमाग काफी बड़ा हो गया था ये थे होमो हैबिलियस इन्हों ने पहली बार पत्थर को हथियार की तरह इस्तिमाल करना श जिससे वह हजारों ऐसे काम कर सकता था जो वह पहले नहीं कर पाता था पत्थर के इस्तिमाल ने अंगूठे और उंगलियों को मजबूती दी जिससे हम और अधिक कुशल तरीके से इनका इस्तिमाल करने में सक्षम हो गए समय बीतने के साथ ही हमारे पूरवज अब सम्मूह में अन्य जानवरों का शिकार करने लगे थे ये थे होमो एरेक्टस जो अन्य जानवरों से ज्यादा होशयार थे इन्होंने ही सबसे पहले आग का इस्तिमाल करना सीखा आग की खोज हमारे पूरवजों के लिए सबसे बड़ी खोज थी ये उन्हें गर्मी, रोशनी, अंधेरों और जंगली जानवरों से सुरक्षा देती थी और इसी वजह से अब परिवार भी बनने लगे इन्होंने आग पर मास को पकाना सीख लिया था आग पर खाना पकाने का मतलब था कि मास को चबाने और पचाने में उर्जा का कम खर्च होना और इसी वजह से ये उर्जा अब इनके दिमाग में खर्च होने लगी और इनहें कैलोरी और ज्यादा ताकत मिलने लगी जिससे हमारे पूरवजों का दिमाग काफी बड़ा हो गया दो लाख साल पहले आज के इनसान ने अपना रूप ले लिया था लेरिंग्स यानि आवाज की जो नली हमारे पूरवजों में गले के उपर थी वो नीचे आ गई थी अब हम ज्यादा जटल आवाजे निकाल सकते थे हमने बोलना शुरू कर दिया था पहली बार कोई जानकारी एक से दूसरे इनसान तक या एक से दूसरी पीड़ी तक पहुँचने लगी थी यही वो आखरी विकास क्रम था जिसके बाद विक्सित होकर हम बने हम यानि होमो सेपियंस एक लाख साल पहले इनसान कहीं भी जा सकता था हमारे पास फूर्तीले हाथ और प्राचीन हथियार थे हम बात कर सकते थे आग को काबू में रख सकते थे अब हम अपने अफरीकन घर को और बड़ा कर सकते थे महादवीप यानि कॉंटिनेंट खिसके तो अफरीका और यूरेशिया जुड़ गए और उससे बनी एक बहुत बड़ी जमीन जिसका नाम था एफ्रो यूरेशिया इनसानों के दूर दूर जाने से बहुत बड़ा बदलाव आया अब हम एक महादवीप से दूसरे महादवीप में रहने लगे इसकी वज़ा से हम उन चीजों से बचे हुए थे जिसकी वज़ा से वानरों के मुकाबले दूसरे बड़े स्तंधारी हमेशा के लिए खत्म हो गए करीब 50,000 साल पहले आयसेज शुरू हो गया और नॉर्थ पोल्स से आगे बढ़ने लगा उसी वक्त इनसान चाइना और आस्ट्रेलिया तक पहुँच गया था 30,000 साल पहले इनसान पहली बार यूरोप पहुँच गये जब बर्फ अपने चरम पर थी तब इनसान अपनी खोज में नॉर्थ एस्ट साइबेरिया के बर्फेली टंडा तक पहुँच गया आईसेज के इतने कठिन दौर में भी इनसान हर उस हुनर का विकास कर रहा था जिससे की वो सच्चे माईनों में इनसान बन सके हमने खुद को उस माहौल में ढाल लिया, हम ज्यादा समझदार हो गए, उसके बाद हमने पूरी दुनिया में अपनी बस्तियां बसा ली समद्र किनारे से पहाड की चोटियों तक हरे भरे मैदानों से लेकर पथ्रीले इलाकों तक हर जगा इनसान थे हमारा हुलिया, त्वच्चा, बाल और आखों का आकार जलवायू और जगह के अनुसार बदल गया हमने अपनी अवशक्ता के हिसाब से खेती शुरू की और जानवरों को पालना शुरू कर दिया हमने कजबों और शहरों का निर्मान शुरू किया, उसके बाद हमारी सभ्यता और संस्कृती का जन्म हुआ हमने विज्ञान और गणत का इस्तिमाल शुरू किया, जिससे हमें भविश्य में जाने के लिए उर्जा और तक्नीक मिली, ये है हमारा समय, अब हम पूरी तरह विक्सित हैं, हमारी जैसा इस धर्ती पर अब कोई जीव नहीं, आज हम जानते हैं कि हम कौन हैं, कहां से आए है लेकिन ये तो बस शुरुवात है, अभी हमारा सफर खत्म नहीं हुआ है, हमें अभी और आगे जाना है, आने वाली चलोतियों का सामना करना है, और खुद को और विक्सित और आधुनिक बनाना है दोस्तो आज के एपिसोड में बस इतना ही, वीडियो अच्छा लगा हो, तो फ्लीज लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर हमारा सपोर्ट जरूर करें, यदि आप नए हैं तो इस चैनल पर हमारे बाकी वीडियो भी विजिट जरूर करें, साथ ही सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन बेल को भी ओन कर लें, मैं हूँ आपकी दोस्त, नेहा आगर कर, फिर से मिलेंगे एक नए एपिसोड में, तब तक के लिए दीजे इजासत, नमस्कार